क्या आपके airtel सिम में network problem हो रहा है और उसकी वजह से internet नहीं चल रहा, और अगर चल रहा है तो भी बहुत ही slow net speed देखने को मिल रही है और ping problem भी हो रहा है। अगर आपको इनमें से कोई भी problem हो रही है तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा APN सेटिंग बताऊंगा जिसको अप्लाई करने के बाद में आपके ये सभी problem solve हो जाएंगे। सो वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो को बिना भूले अभी से एक लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही और हेल्पफुल वीडियोस देखने के लिए। आज का APN settings करने के लिए हम मोबाइल settings में चले जाएंगे, फिर SIM cards and mobile data या फिर SIM cards and mobile network वाले ऑप्शन में जाकर हमारा airtel का सिम कार्ड सिलेक्ट कर लेंगे। फिर एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन ढूंढकर उसको ओपन कर लेंगे। फिर थ्री डॉट्स पे क्लिक करके रीसेट एक्सेस पॉइंट्स ज़रूर से कर लेना, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उसके बाद में आपको ऊपर या नीचे आपके फ़ोन के हिसाब से प्लस का आइकन मिलेगा, उस पर क्लिक कर लेंगे। फिर न्यू APN वाला फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो अब मैं आपको जो वैल्यूज़ बताऊंगा उसको बहुत ही ध्यान से same to same fill up कर लेना। नेम के अंदर आपको जाकर लिख लेना है airtel internet मैक्स। airtel का ए कैपिटल, internet का आई कैपिटल और मैक्स पूरा कैपिटल में। सो नेम के अंदर आपको लिख लेना है airtel internet मैक्स। फिर APN के अंदर आपको लिख लेना है Airtel G P R S dot com, पूरा स्मॉल में और सब कुछ एक साथ। APN में आपको लिख लेना है Airtel G P R S dot com. फिर प्रॉक्सी को नॉट सेट रहने दो, पोर्ट को भी नॉट सेट रहने दो। यूज़र नेम के अंदर फ्रेंड्स आपको जाकर लिख लेना है speed bot dot max. Speed का एस कैपिटल, बॉट का बी कैपिटल और मैक्स पूरा कैपिटल में। सो यूज़र नेम के अंदर आपको लिख लेना है स्पीड बॉट डॉट मैक्स। फिर पासवर्ड को नॉट सेट रहने दो। सर्वर के अंदर फ्रेंड्स आपको लिख लेना है W W W dot Google dot com, सब कुछ स्मॉल में और एक साथ। सर्वर में आपको लिख लेना है W W W dot Google dot com. फिर एम एम एस सी को नॉट सेट रहने दो, एम एम एस प्रॉक्सी और एम एम एस पोर्ट को भी नॉट सेट छोड़ दो। एम सी सी और एम एन सी आपके एरिया वाइज अलग वैल्यूज़ होगी फ्रेंड्स, जो है वही रखना, बिल्कुल भी छेड़छाड़ी मत करना। ऑथेंटिकेशन टाइप के अंदर second option P A P PEP select कर लो।
APN type के अंदर फ्रेंड्स आपको लिख लेना है D E F A U L T. APN के अंदर आप, APN टाइप के अंदर आपको लिख लेना है डिफ़ॉल्ट, सब कुछ स्मॉल में। फिर APN प्रोटोकॉल वाले ऑप्शन में जाकर आपको लिख लेना है, मतलब सिलेक्ट कर लेना है third option I P V four slash I P V six. Similarly APN roaming protocol में भी third option I P V four slash I P V six select कर लेना है। फिर बियरर वाले ऑप्शन में फ्रेंड्स अनस्पेसिफाइड पर टिक होगा, उसको हटाकर L T E, H S P A P, H S P A, H S U P A, H S D P A, U M T S, E D G E और जी पी आर एस, इन सारे ऑप्शंस को सिलेक्ट कर लेना है ध्यान से देखकर, इम्पॉर्टेंट है। जिन लोगों में इतने सारे ऑप्शन सिलेक्ट नहीं हो पाते हैं वो लोगों को सिर्फ और सिर्फ एल टी ई को सिलेक्ट कर लेना है। बाकी सब लोग ये सारे ऑप्शंस को सिलेक्ट करो और APN को सेव कर लो। फिर आपको अपना सिलेक्शन Airtel internet मैक्स वाला हमने जो अभी क्रिएट किया उस पर ला देना है।
और अब आप अपना internet यूज़ करके देखो क्या आपका internet पहले से अच्छा चल रहा है या नहीं, मुझे कमेंट करके बताओ और इस वीडियो को एक लाइक कर दो। एम करते हैं 1000 लाइक्स के लिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, हमें 2 लाख सब्सक्राइबर्स जल्द से जल्द हिट करने में हेल्प हो जाएगी। अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ वीडियो को भी शेयर कर देना। और हाँ, मेरे इंस्टाग्राम टेलीग्राम की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर से फॉलो कर लेना, उधर मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हूँ। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो and thank you for watching my video.